प्यारे बच्चों और दोस्तों, एक बार फिर से आप लोगों के सामने रीजनिंग की बहुत ही इंपॉर्टेंट और शानदार वीडियो लेकर के इस वीडियो में दो, दोस्तों देखिए आप लोगों के इस टाइप के जो क्वेश्चन दिख रहे हैं इन क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। इनके अलावा भी और भी बहुत सारे प्यारे प्यारे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे जो कि आपके S S C, railway, bank, U P police constable और बहुत सारे गवर्नमेंट जॉब के एग्जाम में पूछता है। ये पार्ट थर्टी वन है, इससे पहले पार्ट थर्टी बना चुका हूँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी की लिंक मिल जाएगी, जा करके चेक कर लीजिएगा। तो दोस्तों बता दूं कि ये सभी क्वेश्चन हम लोग बेसिक कंसेप्ट और ट्रिक के साथ सीखेंगे ताकि अगर आप नए हैं तो भी आपको कोई दिक्कत ना हो। तो चलिए देरी ना करते स्टार्ट करते हैं अपने पहले क्वेश्चन से। तो दोस्तों देखिए पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि सीएन का संबंध जैसे फ्रांस से है वैसे कीजिल का संबंध किससे होगा। तो हमें सबसे पहली चीज़ की पता होना चाहिए कि सीएन क्या है। फ्रांस तो हमें मालूम है कि मान लीजिए कि एक देश है, लेकिन सीएन क्या चीज़ है वो जब तक नहीं पता रहेगा तो कैसे पता लगाएंगे कि कीजिल का संबंध किससे। देखिए फ्रांस सीएन जो है एक नदी का नाम है, किसका, नदी का नाम, जो कि फ्रांस में पड़ती है। तो ऐसे ही जो सीएन है ये भी, कीजिल जो है ये भी एक नदी का नाम है। अब हमें बताना है कि ये कीजिल किस देश में पड़ती है बस। तो दोस्तों आपको इसकी भी नॉलेज होनी चाहिए। अगर आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करें तो जी के, जी एस, मैथ सारी चीज़ों की नॉलेज होनी चाहिए, तभी जाकर के तो आप एग्जाम बीट कर पाएंगे। तो बता दो कि कीजिल जो है वो तुर्की में नदी है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। ये क्या कह रहा है कि जिस यहाँ पर देखिए missing alphabet, missing alphabet series में आए, इसकी लॉजिक कैसे पता करते हैं। देखिए एक एक अल्फ़ाबेट को उठाएंगे, जैसे एन है तो एन से आई बनाए, आई से डी बनाए, डी से वाई बनाए, वाई से टी बनाए, तो इनको पहले अलग कर लेंगे। जैसे एन है, एन के बाद क्या है दोस्तों, आई है, ठीक, आई के बाद क्या है, डी है, डी के बाद वाई है, उसके बाद टी है, उसके बाद मिसिंग नंबर, पहली चीज़। और दूसरा फिर क्या करेंगे, दूसरे वाले को उठाएंगे, यानी डी से वाई, वाई से टी, टी से ओ, ओ से जे, तो इनमें भी लॉजिक ढूंढेंगे, दोनों में बारी बारी लॉजिक ढूंढ लेंगे तो उससे हमें पता चल जाएगा कि नेक्स्ट स्टेप आपका जो मिसिंग नंबर वाला है वो आखिर होगा क्या। तो जे उसके बाद आपका मिसिंग नंबर। चलिए इन सब में देखिए जब भी इस टाइप का क्वेश्चन है तो इन सब में हमें ज़रूरत पड़ती है ए टू जेड, एक से लेकर के छब्बीस तक के नंबर की, यानी सीरियल वाइज जो नंबर होते हैं, ए का वन, बी का टू, सी का थ्री, तो उनकी ज़रूरत पड़ती है। तो अगर याद है तो बेहतर है, अगर नहीं याद है तो इस टाइप के बीस पच्चीस क्वेश्चन कर लेंगे तो ऑटोमेटिकली याद हो जाएंगे। जैसे यहाँ पर देखिए एन है चौदहवें नंबर पर होता है, आई दोस्तों चौथे नंबर पर होता है, यहाँ पर लिखते हैं चौदहवें नंबर पर आई होता है दोस्तों आपका नौवें नंबर पर, और डी होता है आपका चौथे नंबर पर, वाई होता है पच्चीसवें नंबर पर, टी होता है बीसवें नंबर पर। तो यहाँ पर अब नेक्स्ट स्टेप आएगा कैसे, कैसे पता करेंगे। देखिए चौदह से नौ बना, कितने का अंतर है, आप कहेंगे कि माइनस फाइव हुआ। नौ से चार बना तो कितने का अंतर है, आप कहेंगे माइनस फाइव हुआ इसमें भी। चार से पच्चीस बना, ये तो प्लस हो रहा है। नहीं दोस्तों अल्फ़ाबेट में यही गलती करते हैं बच्चे कि अल्फ़ाबेट में प्लस प्लस नहीं होगा। देखिए चार में से जब माइनस पाँच करेंगे, देखिए चार है यानी डी है, तो डी से पहले क्या होगा, सी होगा, सी से पहले क्या होगा, बी होगा, बी से पहले ए होगा।
तो यहाँ पर जब डी है चौथे नंबर पर तो एक घटाएंगे तीन होगा, फिर एक घटाएंगे दो होगा, फिर एक घटाएंगे एक होगा। लेकिन अब इसके बाद अगर एक घटाना रहेगा तो कहाँ जाएंगे, तो फिर यहाँ पर जेड पे चले आएंगे। किस पे, जेड पे। तो एक घटाएंगे तो आप जेड पे आ जाएंगे, यानी छब्बीस। छब्बीस का सिर्फ नंबर ही इसमें होता है, सौ से हमें नहीं इसमें मतलब है, इसमें हमें छब्बीस नंबर से मतलब है। जब घटेगा तो एक तक घटते घटते आएगा और उसके बाद फिर छब्बीस पे चला जाएगा। ऐसे ही जब जोड़ेंगे तो पच्चीस और छब्बीस तक जोड़ते हुए जाएंगे और छब्बीस से जब एक्स्ट्रा ऐड करना रहेगा तो वो फिर एक से स्टार्ट हो जाएगा। तो घटाने में ऐसा ही होगा, एक के बाद छब्बीस से स्टार्ट हो जाएगा और जोड़ने में भी ऐसे होगा कि छब्बीस के बाद एक से स्टार्ट हो जाएगा। तो इसमें सारा खेल एक से छब्बीस तक का है, उससे ज़्यादा कुछ करना है ना किया जा सकता है। तो ऐसे ही जब हम चार को घटाएंगे, किसमें से, चार में से पाँच को घटाएंगे, तो चार में से अगर हम पाँच को घटाते हैं तो क्या आ जाएगा, माइनस वन आ जाएगा, माइनस वन आ जाएगा। तो कैसे हम पता करेंगे कि ये पच्चीस आया कैसे है, तो उसका भी तरीका, तो इस माइनस वन को क्या करें, इस छब्बीस में ऐड कर दीजिए। छब्बीस में क्या करेंगे, माइनस वन को ऐड करेंगे तो माइनस ही होगा, यानी छब्बीस में से एक घट जाएगा तो पच्चीस आ जाएगा। देखिए पच्चीस आ गया। तो अब क्या हुआ, फिर पच्चीस से बीस बना तो इसमें भी माइनस, यानी कि माइनस फाइव हो रहा है। बस यहीं पे हम मुझको समझाना था कि यहीं पे आप गलती कर सकते हैं, तो सारी कन्फ्यूजन दूर हो गई होगी। अब नेक्स्ट क्या होगा, माइनस पाँच वो भी होगा, तो माइनस पाँच बीस में से करेंगे तो पंद्रह हो जाएगा। अब पंद्रहवें नंबर पर कौन सा होता है, फटाक देना दोस्तों बताइए, पंद्रहवें नंबर पर आपका क्या होता है, आप कहेंगे कि ओ होता है, और क्या होता है, ओ पंद्रहवें नंबर पर हमें एक मिल गया, तो ओ से दो भी है तीन भी है, तो कौन होगा। अब नेक्स्ट स्टेप ढूंढते हैं। यहाँ पर देखिए डी है, डी चौथे पे है, वाई पच्चीस पे, टी बीस पे, ओ पंद्रह पे और जे आपका दस पे। ठीक है, इसमें भी वही हाल है, चार से पच्चीस हुआ यानी माइनस पाँच हुआ है, बीस हुआ माइनस पाँच, माइनस पाँच माइनस पाँच, तो डायरेक्ट आंसर पर चलते हैं। यहाँ पर दस है तो माइनस पाँच करेंगे तो यहाँ पे पाँच आ जाएगा। पाँचवें नंबर पर ई है, यानी कि O E, option three is the right answer. Clear है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। यहाँ पर देखिए इस सीरीज़ को कैसे पकड़ेंगे। सी जी एल दो हज़ार सोलह दो हज़ार बीस में भी पूछा, सी जी एल के एग्जाम में दोस्तों पूछा है। तो जब भी ऐसी सीरीज़ मिले तो तीन चार और पाँच के पार्ट में इसको बांटते हैं। किसमें, तीन चार पाँच में। देखिए अक्सर कभी कभी ऐसा होता है कि ये सारी ट्रिकें बेकार हो जाती हैं, उस टाइप का भी क्वेश्चन मैं वीडियो में करा चुका हूँ पिछली वाले में। तो इसको क्या करेंगे, हम तीन से बांटना स्टार्ट करते हैं। जैसे यहाँ पर देखिए तीन से, क्यों मैं तीन से बांट रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे डबल ए दिख रहा है और सिंगल बी दिख रहा है, इसीलिए मुझको लग रहा है कि डबल ए सिंगल बी मिल करके तीन पर ही ये साइकिल घूमेगी। तो चलिए तीन पर करते हैं, तीन ये हो गया और तीन यहाँ पे होगा और फिर जो है तीन यहाँ पे होगा और फिर लास्ट में तीन हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए बी अब क्या आएगा नहीं पता, ए दिया हुआ है, फिर यहाँ पे गैप दिया, डबल ए यहाँ पर दिया हुआ है, इसका मतलब ये हुआ ये जब डबल ए दिया हुआ तो यहाँ पर भी डबल ए होना चाहिए, यानी बी ए ए। ठीक है, अब यहाँ पर डबल ए है तो इससे पहले इसका मतलब बी होगा, ये तो एकदम सीधा सा है, B A A B A A, यानी फिर यहाँ पर बी है उसके बाद एक तो ए गायब है तो ए डाल दीजिए, बी ए ए यानी कि बी ए ए, एकदम सिंपल सा बन गया, B A A B A A B A A B A A. तो क्या आपने पुट किया, ए पुट किया, फिर बी ए पुट किया, फिर ए पुट किया, फिर डबल ए पुट किया, तो A B A A A, देखिए option three is the right answer. बहुत ईजी था दोस्तों, अगर जिसका आंसर आप लोगों को आता रहे वो कमेंट करते रहिएगा उसका आंसर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, यहाँ पर भी ये सीरीज मिस है तो मिसिंग नंबर इसमें निकालना है। तो सबसे बेहतरीन चीज़ इसमें ये दे दिया कि आपको बट्टे वाले से कोई मैटर नहीं रखना है, बटे वाले से कोई मैटर नहीं रखना। क्यों? देखिए यहाँ पर गए और यहाँ पर गए और मिसिंग नंबर पहुँच गए, यानी कि जो आठ बाईस और सैंतीस वाला है सीरीज़ उसी से ही आप मिसिंग नंबर पे पहुंच जाएंगे। एक बटा आठ, एक बटे बाईस, एक बटे सैंतीस से कोई मैटर भी नहीं हमारा है, क्योंकि ये मिसिंग नंबर के आगे जा रहा है और हमें आठ बाईस सैंतीस वाली ही सीरीज़ में ये मिसिंग नंबर मिल जाएगा। यही लॉजिक बट ढूंढ लेनी है। और वैसे भी अगर ये भी निकालते तो करना क्या था, अगर ये आ जाता तो नेक्स्ट स्टेप भी निकल सकता, सिर्फ उसी का बटा कर दे। देखिए आठ है एक बटे आठ है, बाईस एक बटे बाईस है, सैंतीस एक बटे में सैंतीस है। मान लीजिए कि यहाँ से आठ से बाईस हुआ, आठ से बाईस हुआ, कितना आपने ऐड किया, मैं कहूँ कि आठ में से अगर घटा लेंगे बाईस को तो दोस्तों आपका आएगा कितना, चौदह, कितना चौदह आएगा, यानी प्लस चौदह किया गया। नेक्स्ट में क्या किया गया है, बाईस में सैंतीस का मतलब घटा लीजिए तो प्लस पंद्रह ऐड किया गया, यानी चौदह पंद्रह, अगला स्टेप सोलह, यानी सीरियल वाइज से तो चल रहा है, प्लस सोलह करते हैं, प्लस सोलह करेंगे तो सात छः तेरह हो जाएगा और तीन एक चार एक पाँच तिरपन आ जाएगा। कितना आ जाएगा यहाँ पे, तिरपन आ जाएगा। ऑप्शन में दिया हुआ option one is the right answer. अगर मान लीजिए बटा वाला रहता तो सिर्फ इसी को एक बटे में तिरपन बना देते, यानी कि यहाँ पे तिरपन आएगा और नेक्स्ट स्टेप एक बटा में तिरपन हो जाएगा। देखिए सब आठ एक बटे में आठ, बाईस एक बटे में बाईस, सैंतीस एक बटे में सैंतीस, तो तिरपन एक बटे में तिरपन, लेकिन हमें सिर्फ तिरपन ही का काम है तो वहीं पे टिक लगाइए और आगे बढ़ जाइए। नेक्स्ट यहाँ पर मिसिंग अल्फ़ाबेट कह रहा है कि जैसे ए एफ जे से के ओ पी टी बना हुआ है वैसे ही यहाँ पे मिसिंग नंबर से कैसे बनेगा। तो हम क्या करेंगे, देखिए मिसिंग नंबर से ये बनाना मुश्किल है, लेकिन इससे मिसिंग नंबर बनाना आसान है। तो हम यहाँ पर भी उल्टे साइड से चलेंगे, यानी के ओ पी टी से के ओ पी टी से हम बनाएंगे क्या, ए ई एफ जी। जब ये लॉजिक ढूंढेंगे, जब ये लॉजिक ढूंढ लेंगे दोस्तों तो हमें यहाँ पे आसानी हो जाएगी, क्योंकि वही लॉजिक यहाँ पर क्यू U V Z पे लगा देंगे तो हमारा यहाँ पे मिसिंग नंबर वाली जगह आ जाएगी। क्लियर है, समझ में आए? तो इसलिए अपोजिट चलेंगे, जैसे जहाँ जरूरत पड़ती है इस टाइप के क्वेश्चन में वैसे चलते। अगर यहाँ का मिसिंग नंबर गायब रहता, यहाँ दिया रहता तो ऐसे चलते। ठीक, क्लियर है, इतना तो समझ में आ गया होगा, बहुत समझदार हैं आप लोग। तो चलिए यहाँ पर लाते हैं, इसमें भी नंबरिंग का खेला है तो नंबर दीजिए। के का ग्यारह होता है, ओ का पंद्रह होता है और पी का सोलह होता है, यहाँ पर टी का बीस होता है। क्लियर है। अब इसकी जगह क्या बना है, ए ए बना है, ई का जो है पाँच होता है, एफ का छः होता है और जे का दस होता है। अब यहाँ पर देखिए किस हिसाब से घट बढ़ रहा है। यहाँ पर देखेंगे अगर तो आपका के ग्यारह एक बना, यानी कि माइनस दस हुआ है। कितना, माइनस दस। यहाँ पे पंद्रह से पाँच बना है, इसका मतलब यहाँ पर भी माइनस दस हुआ है। यहाँ पर सोलह से छः बना है, यहाँ पर भी माइनस दस हुआ है। बीस से दस बना है, माइनस दस का खेला है, माइनस दस का। तो चलिए क्यू आपका सत्रह, यू आपका इक्कीस, वी आपका बाईस और जेड आपका छब्बीस। माइनस दस करते जाइए, इसमें माइनस दस करेंगे तो सात बचेगा, इसमें माइनस दस करेंगे ग्यारह बचेगा, इसमें माइनस दस करेंगे बारह, इसमें बस दस करेंगे तो सोलह। अब सातवें नंबर पर क्या आता है, आप कहेंगे कि जी आता है। ठीक, ग्यारहवें पे आप कहेंगे कि के आता है, बारहवें पे आप कहेंगे एल आता है, सोलहवें पे आप कहेंगे पी आता है। बस हो गया आपका आंसर जी के एल पी। देखिए option two is the right answer. अगर याद रहेगा नंबरिंग तो ऐसे ही आप सेकेंडों में एग्जाम में भी कर लेंगे। देखिए ये रिपीटेड क्वेश्चन था ये भी। नेक्स्ट ये भी उसी टाइप का क्वेश्चन है, लेकिन इसमें थोड़ा सा अलग ट्रिक दिमाग लगाना है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो है अल्फ़ाबेट से नंबर बन रहा है, तो ऐसे ही इस अल्फ़ाबेट से नंबर क्या बनेगा। डक से कह रहा है सिक्सटी नाइन जैसे बनना है, वैसे बेस्ट से यहाँ पे क्या बना, तो डक से कैसे सिक्सटी नाइन बना हुआ है, क्या बना है सिक्सटी नाइन। तो चलिए देखते हैं, अगर इनका नंबरिंग दे देते हैं, जैसे डी है चौथी पोजीशन पे और यू आपका इक्कीसवें पे, सी आपका तीसरे पे, के आपका ग्यारहवें पे, और इनको हम ऐड कर लेते हैं। क्या करते हैं, ऐड कर लेते हैं, तो कितना आएगा, ग्यारह हो गया, ग्यारह तीन चौदह हो गया, चौदह दूना अट्ठाईस, अट्ठाईस और सात पैंतीस और चार उनतीस, उनतीस आ रहा है, लेकिन ये तो उनहत्तर है, नहीं ये नहीं लगेगा। चलिए थोड़ा सा अलग ढूंढते हैं। ये क्या करते हैं, थोड़ा सा अलग ढूंढने का मतलब ये है कि थोड़ा सा उल्टे दिमाग से सोचते हैं। जैसे डी आपका चौथे पोजीशन पे है तो उसके अपोजिट कौन सा नंबर आएगा, डी के उल्टी साइड से हमें कौन सा नंबर निकाल, निकालने का तरीका मैं बता दूँ, तो ज़रूरी नहीं कि हर चीज़ रटी जाए। जैसे अब जेड से आप पूछेंगे कि डी डी के उल्टे कौन होता है, डब्लू होता है कि कौन होता है, फिर उसका नंबर याद करने जाएंगे, इतना करना नहीं है। मैं तरीका बता देता हूँ, आप सेकेंडों में ढंग सीख जाएंगे। देखिए जो नंबर दिया रहे, जैसे डी के अपोजिट निकालना है, है उसका चार नंबर, तो छब्बीस होता है टोटल अल्फ़ाबेट। इस चार को घटा करके एक जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, छब्बीस में से चार घटेगा बाईस, आ जाएगा तेईस। और तेईसवें स्थान पे होता है डब्लू, तो हमें डब्लू की ज़रूरत है ही नहीं, सिर्फ तेईस लिख दीजिए। क्या तेईस, क्योंकि हमें नंबर लाना है न कि अल्फ़ाबेट। तेईसवें नंबर पर मैंने क्या किया, डी के ऐसे भी डायरेक्ट अगर आपको याद है डी के अपोजिट डब्लू होता है, डब्लू का होता है नंबर तेईस, लेकिन मैं कहूँ कि उल्टा मत या, मत याद कीजिए, कंफ्यूज में पड़ जाएंगे, एग्जाम में कंफ्यूजन हो जाती है हड़बड़ाहट में, जल्दबाजी में। तो इसका तरीका अगर जानते रहेंगे तो हर चीज़ निकाल लेंगे। अब देखिए इक्कीस पे यू होता है, इसकी अपोजिट कौन है, मैं कहूँ कि छब्बीस में से इक्कीस को घटाइए और एक जोड़ दीजिए, तो छब्बीस में से इक्कीस को घटाएंगे पाँच, एक जोड़ेंगे छः हो जाएगा, तो छः यहाँ पर लिख लीजिए। ऐसे ही तीन है सी, तो छब्बीस में से तीन को घटाएंगे तो आपका तेईस होगा, तेईस में एक जोड़ेंगे तो चौबीस आ जाएगा। ऐसे ग्यारह है तो छब्बीस में से ग्यारह को घटाएंगे तो आपका पंद्रह होगा, एक जोड़ देंगे तो सोलह हो जाएगा। अब इन नंबरों को ऐड कर लीजिए, इन नंबरों को ऐड कर लीजिए, तो छः चार दस, दस छः सोलह, सोलह तीन उन्नीस को नौ, एक एक दो, दो चार दो छः, कितना आ गया, सिक्सटी नाइन आ गया, बिल्कुल सही है। देखिए यहाँ पे सिक्सटी नाइन है, यही ट्रिक यहाँ पर भी लगाएंगे। अब बेस्ट में देखिए डायरेक्ट मैं लिखूंगा बेस्ट, देखिए कैसे डायरेक्ट लिखा जाता है। बी का होता है दो, छब्बीस में से दो को घटाएंगे बचेगा चौबीस, चौबीस में एक जोड़ेंगे तो हो जाएगा पच्चीस, पच्चीस हमने लिख लिया, प्लस बनाएंगे। ई होता है पाँचवें नंबर पर, छब्बीस में से पाँच को घटाएंगे इक्कीस, एक जोड़ेंगे बाईस, यहाँ पर बाईस लिख लेंगे, फिर प्लस बनाएंगे। अब एस है, एस का होता है उन्नीस, उन्नीस क्या करेंगे छब्बीस में से घटाएंगे तो आपका बचेगा सात, एक जोड़ लेंगे तो हो जाएगा आठ, यहाँ पर आठ लिख लेंगे, प्लस बनाएंगे। टी का होता है बीस, छब्बीस में से बीस को घटाएंगे तो दोस्तों बचेगा छः, एक जोड़ लेंगे हो जाएगा सात, तो आठ सात पंद्रह, पंद्रह चालीस, बीस साठ, साठ दो बासठ, कितना आ गया बासठ, option four is the right. चलिए नेक्स्ट, इस तरीके से स्पीडली दोस्तों एग्जाम में भी आपको करना है। यहाँ पर देखिए इसको कीजिए दोस्तों, कमेंट कीजिए फटाक फटाक। देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है कि सत्रह से जैसे एक सौ छत्तीस बनाए वैसे अट्ठारह से क्या बनेगा। तो ये तो सत्रह का पहाड़ा आपको याद है, तो वैसे ही पता चल गया होगा कि सत्रह बड्डे एक सौ छत्तीस होता है। कितना होता है, सत्रह गुणे आठ बराबर एक सौ छत्तीस होता है। जिसको पहाड़ा नहीं याद है दोस्तों वो कमेंट कीजिएगा, तो उसके लिए भी मैं वीडियो बना सकता हूँ, उसकी भी एक ट्रिक होती है टेबल याद करने की।
अब यहाँ पर अट्ठारह है तो क्या अट्ठारह का भी आठ में गुणा करेंगे, अट्ठारह का भी आठ में गुणा करेंगे, जैसे इसमें आठ का किए हैं तो एक सौ चौवालीस हो जाएगा, अट्ठारह आठ एक सौ चौवालीस होता है। तो ऑप्शन में तो कहीं दिख नहीं रहा, नहीं ऐसे नहीं लगेगी ट्रिक, थोड़ा सा दिमाग को दूसरी तरफ ले जाइए। इतनी ईजी क्वेश्चन एग्जाम में देगा नहीं आपको, इतना आसानी नहीं है सरकारी नौकरी पाना। तो देखिए क्या करेंगे आप, यहाँ पर बिल्कुल सही है, आठ ही का गुणा करेंगे, लेकिन करेंगे क्या, देखिए एक सत्रह में क्या एक और सात है, तो इन दोनों को आपस में जोड़ करके फिर इसी सत्रह से गुणा किया गया है, यानी आठ गुणे सत्रह बराबर एक सौ छत्तीस। ऐसे ही जो अट्ठारह है इसके भी अंक अलग अलग अंकों को जोड़ा गया है और फिर इस अट्ठारह से गुणा किया गया, तो ये हो जाएगा नौ गुणे अट्ठारह और नौ गुणे अट्ठारह बराबर एक सौ बासठ होता है। ऑप्शन देखिए एक सौ बासठ है, option five is the right. चलिए ठीक, नेक्स्ट यहाँ पर क्या कह रहा है, दिशा और दूरी वाला। पहले दिशा का ज्ञान करा दूं आपको। ये इधर पूरब होता है दाहिनी साइड, बाईं साइड पश्चिम, नीचे दक्षिण, ऊपर उत्तर। क्लियर। चलिए अब पढ़ते हैं इसको। एक स्थान से मनवीर ने पूरब दिशा में चलना शुरू किया और पैंतीस मीटर चला। कोई या स्थान था या इस स्थान से मनवीर पूरब की दिशा में चल रहा, पूरब किधर है, इधर है, पूरब की दिशा में चलना स्टार्ट किया और पैंतीस मीटर चला। फिर आगे कह रहा है इसके बाद वो अपनी दाईं ओर मुड़ा और बीस मीटर चला। दोस्तों दिशा और दूरी सबसे इजी, रीजनिंग की सबसे इजी जो टॉपिक है वो दिशा और दूरी का होता है। क्वेश्चन में जो कह रहा है उस हिसाब से डायग्राम बनाते जाइए और आप लोगों के सामने ये मैप आपके दिमाग में छप जाना चाहिए, ये भी बनाने की जरूरत नहीं एग्जाम में, ठीक है। तो कह रहा है कि इसके बाद वो अपने दाईं ओर मुड़ा, जब पूरब की जा रहा है तो दाईं ओर मुड़ेगा तो नीचे जाएगा, और यहाँ से कह रहा है कि ये बीस मीटर चला। फिर आगे कह रहा है अब वह फिर अपने दाईं ओर मुड़ा और पैंतीस मीटर चला। कह रहा है दाईं ओर, जब नीचे की तरफ जाएगा तो जो आपका बायां है वो उनका दायां होगा, जो दायां यानी आपके अपोजिट हो जाएगा। तो दाईं ओर कह रहा है तो अपने बाईं ओर इसको चलाइए। जब बाईं ओर चलाएंगे, कह रहा है पैंतीस मीटर चला, तो ये आमने सामने की दोनों भुजा बराबर हो गई, तो ये बिल्कुल इसके एग्जैक्ट पॉइंट पर ये आमने सामने होंगे। क्लियर। आगे कह रहा है अंत में वो अपने बाईं ओर मुड़ा और बीस मीटर चला। अंत में कह रहा है कि वो अपने बाईं ओर, जब बाईं ओर मुड़ेगा यहाँ पर आकर के तो वो नीचे जाएगा, नीचे जाएगा इधर, तो कह रहा है कि बीस मीटर चला। उसके बाद क्या कह रहा है कि चलकर अपने गंतव्य पर पहुंच गया, यानी जहां उसको जाना था वहां पे ये पहुंच गया। थोड़ा सा मैं कलर चेंज कर दूं ताकि आपको समझ में आए, ये यहाँ पे पहुंच गया गंतव्य पे। तो कह रहा है कि जहाँ से चलना शुरू किया उस स्थान से वो कितनी दूर है, यानी यहाँ से यहाँ तक की दूरी पूछ रहा है टोटल। अब यहाँ पर देखिए ये आपका आयत बन गया, ये ये पैंतीस था, ये भी पैंतीस है, तो ये बीस है, तो ये क्या होगा, बीस हो जाएगा। आमने सामने की भुजा आयत में क्या होती है, बराबर होती है। अब इसके नीचे भी ये बीस चला है और ये भी बीस है, तो बीस बीस क्या हो जाएगा, चालीस। बस यही जोड़ देना है क्योंकि हमें यहाँ से यहाँ तक की दूरी ही निकालनी है, तो यही दूरी निकालनी है। ये स्टार्टिंग पॉइंट था, ये एंडिंग पॉइंट है, तो बस हो गया चालीस। Option four is the right answer. कितना ईजी है। नेक्स्ट ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है। यहाँ पर इसको इसको भी देखिए क्या है कि जो क्वेश्चन में दिया रहेगा उसी हिसाब से आपको पढ़ना है स्टेप बाय स्टेप, और उस हिसाब से डायग्राम बनाना है और चेन एक बना लेनी है। उस चेन से क्या होगा, कड़ियाँ जब जुड़ेंगी तो रिश्ते ऑटोमेटिक सामने आ जाएंगे। कह रहा पी क्यू और आर का भाई है, कह रहा कि पी जो है क्यू और आर दोनों का क्या है, इसका भी भाई है और इसका भी भाई है। इतना तो पता चल गया जो पी है ये पुरुष लिंग है, क्या है ये मेल है, इसको पुरुष लिंग न लिख करके मेल बना दीजिए, यानी कि ये लड़का होगा, क्या है मेल है, ठीक है। और ये क्यू और आर मेल है कि फीमेल है ये कंफर्म नहीं है, क्योंकि पी तो इन दोनों का भाई है, लेकिन क्यू और आर इनके भाई हैं कि बहन है। इसकी भाई बहन लड़की रहेगी तब भी पी उसका भाई कहलाएगा और लड़का रहेगा तब भी भाई कहलाएगा, लेकिन क्यू और आर क्या है ये कंफर्म नहीं है। चलिए आगे पढ़ते हैं। एस आर की माँ है, क्या कह रहा है कि एस जो है एस इस आर की माँ है। जब एस आर की माँ है तो सबकी माँ होगी, क्योंकि पी क्यू आर क्या है आपस में बहन भाई हैं, तो एस सबकी माँ होगी कि नहीं होगी। इन सब समझ लीजिए जब माँ दे दिया तो ये सारे कड़ियाँ एक दूसरे से जुड़ी हैं, सब क्या है इनके बच्चे हैं, एस के सब क्या हैं बच्चे हैं। आगे कह रहा है टी पी का पिता है, टी क्या है इस पी का पिता है। ओह यहाँ पर देखिए सॉरी, यहाँ पर टी जो है पी का पिता है। जब टी पी का पिता है तो क्यू का भी पिता होगा और आर का भी पिता होगा, यानी इन तीनों का पिता होगा। किसी में ये देखिए देखिए पी क्यू आर सब भाई बहन आपस में, तो जब एस आर की माँ है तो सबकी माँ होगी, टी पी का पिता तो सबके पिता होगा। कह रहा है कि निम्न में से कौन सा कथन निश्चित से सही नहीं हो सकता, यानी कि हमें ये देखना है कि निम्न में कौन सा ऐसा कथन है जो सही नहीं है। तीन तो, तो सही होंगे और एक तो सही नहीं होगा। पहला पढ़िए, क्यू टी का पुत्र है। क्यू जो है कह रहा है कि टी का पुत्र है। देखिए सब तो बच्चे हैं कि टी के, ये तो एकदम फाइनल है, लेकिन ये पुत्र है कि पुत्री है ये तो फाइनल नहीं है, तो इसमें कंफ्यूजन है। पहला ऑप्शन आपका क्या है, ये हो सकता है कंफ्यूजन है, आगे भी पढ़ लेंगे, हो सकता है इससे भी गड़बड़ कोई दिया हो, लेकिन ये तो हंड्रेड परसेंट का नाइन्टी नाइन परसेंट आपका यही हो सकता है, क्योंकि टी कह रहा है क्यू जो है टी का पुत्र है, पुत्र नहीं है बच्चा तो है इसका, अब ये पुत्री है कि पुत्र है ये अभी कंफर्म नहीं है। मैं पहले ही बता चुका था कि क्यू और आर इन ये दोनों अब इन कंफर्म नहीं है कि पुत्र हैं कि पुत्री हैं। पी तो कंफर्म है कि ये तो पुत्र है क्योंकि ये भाई था। आगे कह रहा है टी क्यू का पिता है, टी टी जो है क्यू का पिता है, बिल्कुल टी जो है क्यू का पिता है, लेकिन क्यू जो है टी की पुत्र पुत्र नहीं है। ये अब पुत्री भी हो सकती है तब भी पिता टी लगेगा, पुत्र रहेगा तब भी टी पिता लगेगा, और पुत्री रहेगी तब भी टी पिता, यानी टी हर हाल में क्यू का पिता लगेगा, वो क्यू पुत्र रहे या पुत्री रहे। तो ये तो आपका सही है, दो वाला सही है। अब एस पी की माँ है, एस जो कह रहा है पी की माँ है तो बिल्कुल सही है, क्योंकि एस पी की माँ लगेगी, आर पी क्यू आर तीनों की माँ है तो पी की भी माँ लगेगी, ये भी सही है।
पी एस का पुत्र है, क्या कह रहा है, पी एस का पुत्र है, बिल्कुल एस पी पुत्र होगा, क्योंकि पहले ही बता चुका है पी मेल है, क्योंकि पी जो है क्यू और आर का भाई है, जब भाई बता दिया तो पी मेल है, तो एस का क्या होगा, पुत्र होगा, पुत्री तो होगी नहीं। यानी ये तीनों दो तीन चार, ये दोनों तीनों सही हैं, सिर्फ आपका कन्फ्यूजन वाला कौन है, पहला वाला, यही आपका बिल्कुल राइट लगेगा, यही असत्य लग रहा है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट अब देखते हैं। तो सारी चीज़ों पे दोस्तों ध्यान देना आपको, एक एक पॉइंट पे बारीकियों से समझना हर चीज़ को, तब जा कर के एग्जाम बीट कर पाएंगे। यहाँ पर कैलेंडर का क्वेश्चन है, ये तो सेकंडों में आप सॉल्व कर लेंगे, बस एक चीज़ मैं बताऊंगा, बहुत ईजी है, बगैर कोड वोड की हेल्प से कुछ नहीं करना। कह रहा है कि यदि एक जनवरी दो हज़ार तीन को बुधवार था तो एक जनवरी दो हज़ार चार को कौन सा दिन होगा। पूरा एक साल का गैप है, एक जनवरी दो हज़ार तीन से एक जनवरी दो हज़ार चार को जा रहा है। इसमें सिर्फ एक चीज़ नोट करनी है कि लीप ईयर है कि नहीं। लीप ईयर का मतलब जो चार से या चार सौ से कटे वो लीप ईयर होता है, हर चार साल में आता भी है। और लीप ईयर में क्या होता है कि जो फरवरी होती है वो उनतीस के दिन की होती है, इस उनतीस दिन के कारण कुछ चीज़ें चेंज हो जाती हैं। तो इसमें देखिए दो हज़ार चार लीप ईयर है, दो हज़ार चार लीप ईयर है, लेकिन ये एक जनवरी से एक जनवरी तक आ रहा है, अब फरवरी क्रॉस नहीं कर रहा है, तो लीप ईयर रहेगा तब भी इस ट्रिक में इसका कोई मतलब नहीं रहेगा, क्योंकि लीप ईयर हो साथ साथ फरवरी क्रॉस कर जाए, तो यहाँ पे सिर्फ जन, एक जनवरी से एक जनवरी तक की ही बात हो रही है। तो जब भी एक साल का पूरा अंतर रहे तो उसमें अगर मान लीजिए कि एक जनवरी दो हज़ार तीन को बुधवार कह रहा है तो एक जनवरी दो हज़ार चार को इस बुधवार में एक जोड़ देंगे, यानी बृहस्पतिवार हो जाएगा, ऑप्शन थ्री। एक साल का अंतर है, अगर लीप ईयर नहीं है तो हम एक प्लस कर देंगे उस दिन में, बुधवार है तो बृहस्पतिवार हो जाएगा या सोमवार है तो मंगलवार, एक दिन ऐड कर देंगे, पूरे एक साल का अंतर है तो। अगर लीप ईयर न रहे तो, अगर लीप ईयर रहे और उसमें फरवरी क्रॉस करे तब दो जोड़ेंगे, तब जो जोड़ेंगे। अभी इसी में मैं समझा देता हूँ कब दो जोड़ेंगे। लेकिन यहाँ पर एक जनवरी दो हज़ार चार तक की ही बात कर रहा है, इसमें फरवरी क्रॉस नहीं कर रहा है। अगर लीप ईयर भी रहे और फरवरी न क्रॉस करे तब भी दोस्तों क्या करेंगे, हम दो नहीं जोड़ेंगे, एक ही जोड़ेंगे। अब यहाँ पर देखिए एक जनवरी के बजाय अगर यही एक मार्च हो जाता, एक मार्च हो जाता तो उस कंडीशन में हम दो जोड़ते, क्योंकि ये फरवरी क्रॉस कर चुका है। तो अब ये लीप ईयर भी और फरवरी भी क्रॉस कर चुका है, तो उस कंडीशन में हम दो जोड़ेंगे। तब क्या करता, बृहस्पतिवार की जगह शुक्रवार हमारा आंसर आता, लेकिन इसमें क्या आएगा, बृहस्पतिवार ही आएगा। तो दोस्तों उम्मीद है कि वीडियो पसंद आएगा। मिलेंगे शानदार धमाकेदार के साथ हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।